हैलो दोस्तो इंडिया की फार्मसी यूटूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है दोस्तो गुलकंद खाने के फाइदे क्या है इसके बारे में हम बात करेंगे साथ में ये भी जानेंगे कि ज़्यादा गुस्सा आने वाले लोगों को ये गुलकंद क्यों खाना चाहिए गुलाब के ताजी पंखोडिया और मिश्रिस से मिला कर बना जाता है गुलकंद स्वाद में तो ये बहुत स्वादिष्ट हो जाता है स्वास्त के लिए इतना फाइदेमंद होता है कि आपको इसके फाइदे जानकर चोकना पड़ेगा दोस्तों मेरे हाथ में गुलकद है साही साही का गुलकद ये प्रवाड़ है 200 ग्राम का ये पैकेट है जो आपको मिलीगा सिर्फ 120 में गुलकद शरी की शितलता लाने के लिए अत्यनत लाब दाएगे गुलाब की ताजित पंखोड़यों से बना ये गुलकद आपको लेना चाहिए इसके हम आपको बहुत फाजे पतांगे गुलकद शरी के अंगों को ठंड़क प्रतां करता है शरी में बड़ी गर्मी को ये दूर करता है शरी में बड़ी गर्मी हो तो इसका तुरंद इस्तमाल करे गर्मी से पैदा हुई सारी समस्या से आपकी छुट्टी हो जाएगी गुलकद का नेमित सेवन दिमाग के लिए बहुत फाइदे बन दोता है बस एक चमज गुलकद सुबह शाम खाने के बाद आपको ले रहे दिमाग को तरावट मेरेगी दिमाग शाद भी रहेगा और गुसा भी ने करेगा अगर आप ज़्यादा गुस्से वाले हो तो जरूर इसका सेवन करें सारा गुसा आप ठूक डगे कब्स या अपचन या पेट समदित जो भी बिमारिया है इससे आप तूर कर सकते हैं अगर लेते हैं रात में दूद के साथ एक चमज गुलकद रोजना गुलकद का सेवन कब से निजद दिलाएगा बुख बढ़ाने के साथ ही डाजिस सुष्टि मेने की पाचन तंद्र को सुचारो रूप से सरी डंग से चलाने के लिए बहुत फाइदे मन दे है गरवावस्ता में ये विशिश लाबकरी और सुरक्षी थे इतने नहीं आखो की रोशनी बढ़ाने और ठंड़क प्रदान करने के लिए गुलकद का उपयोग बरसों से किया जा रहा है आखो में जलन, एवम, कंजक्टिवाटीस जो सर्दिके या रेनी सिदन में ज़्यादा होता है इसी समस्या से आपको निजाद दिलाएगा बार-बार आपकी आखे आती है रेनी सिदन शुरू हो रहा है आख आने का डर है तो तुरन गुलकद खाना शुरू करेगा इतने नहीं अगर मुझ के चाले है मुझ के चालो के वज़े से आपको ज़्यादा पीडा हो रही है तो मुझ के चालो एम तचा समस्या के लिए गुलकद का प्रयोग बहत फादे मनता है ठकान और उर्जा में कमी होने पर गुलकद तुरन ले इसे हर कोई ले सकता है इसमें कोई दिक्कत नहीं किस्त्री या परोशे ले हर उम्र का हर वेक्ती इसे ले सकता है इसका कोई भी साइड एफेक्ट नहीं होता अगर आपको वीडियो और दियो जानकारी पसंद है तो लाइक शेर करना भूलियो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद